आज आपको अपनी इस वीडियो में बताऊंगी कि मेरे channel को underreview में जाने के बाद कितना टाइम लगा मोनेटाइज ऑन होने में। देखिए, जो भी यूट्यूबर होता है, जो वीडियो बनाता है, उसका यही सपना होता है कि जल्दी से जल्दी जो है उसका channel monetize हो जाए और वो मेहनत भी करता है। जिसका ओरिजिनल कंटेंट होता है और अच्छे से मेहनत करता है तो जल्द से जल्द जो है उनका channel monetize ऑन होता हो जाता है और उनकी अर्निंग स्टार्ट हो जाती है। तो देखिए, आज मैं आपको एक तरह से मोटिवेशनल वीडियो है, आप भी काम कर सकते हो, मेहनत कर सकते हो, ठीक है, और आप भी एक अच्छा यूट्यूबर बन सकते हो। तो देखिए, मेरा channel underreview में गया था, मैं आपको विथ प्रूफ बताऊंगी। ये जो मेरे पास है, मैंने जब you tube की जो partner program की एलिजिबिलिटी जो पूरी की थी, वो की थी 18 मार्च को। 18 मार्च को मेरे पास मैसेज आ गया था you tube की तरफ से कि आप मोनेटाइज के लिए अप्लाई कर सकते हो। मेरे 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे जो है वॉच टाइम वो कंप्लीट हो गया था, ठीक है। तो एक तरह से 17 मार्च को ही हो गया था मेरा, मैंने 17 मार्च को अप्लाई कर दिया था। लेकिन उसके बाद जो है ये शाम को ये आया था बारह बजकर अठारह मिनट पे, अठारह मार्च को बारह बज के, यानी रात के बारह बजे के बाद ही ये आया था और अठारह मार्च उस दिन था। फिर अठारह मार्च को ही मेरा channel अप्रूव हो गया था, ठीक है। तो मेरा channel जो है अठारह मार्च को शाम को जो है मोनेटाइज हो गया था, यानी अठारह ही मार्च को जो है, सत्रह मार्च को मैंने अप्लाई किया था और अठारह मार्च को मेरा channel monetize ऑन हो गया था। मैं you tube के partner program का जो है मेरा channel हिस्सा बन गया था, अप्रूव हो गया था। तो आप कह सकते हो जल्द से एक ही दिन में हो गया था मेरा, ज़्यादा टाइम नहीं लिया था, क्योंकि मेरा जो है ओरिजिनल कंटेंट है, मेरा खुद का कंटेंट है। मैंने मेरे channel के ऊपर कोई भी जो है कॉपीराइट स्ट्राइक, कॉपीराइट जो क्लेम कुछ भी नहीं था। एजुकेशनल मेरा channel है और आप भी मेहनत करोगे तो आपका channel भी ग्रो करेगा, आगे बढ़ेगा और आपकी जो है एक अर्निंग का अर्निंग का सोर्स बनेगा you tube. अगर आपको इसके रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन पूछना है मेरे से तो आप कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे जो है कमेंट कर सकते हैं, आपको मैं उसका आंसर दूंगी। धन्यवाद।